सो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है Android10 वाला Gestures, अगर मैं इधर स्वाइप करता हूँ तो नोटिफिकेशन आ जाता है, इधर स्वाइप करता हूँ तो पावर ऑफ का ऑप्शन आ जाता है। साथ ही साथ मैं अगर बैक कर लेता हूँ यहाँ से और ऊपर की ओर स्वाइप करता हूँ तो मेरे पास जो है रिसेंट ऐप जो है वो खुलकर आ जाती है काफ़ी आसानी से। और मैं अभी Redmi Note 7 Pro के अंदर में Android10 का Gestures यूज़ कर रहा हूँ जो कि एंड्रॉयड 9 के ऊपर ही रन कर रहा है। तो आप इस तरीके के Gestures को अपने किसी भी Xiaomi के फ़ोन में कैसे यूज़ कर सकते हैं, और यकीन मानिए दोस्तों ये आपके फ़ोन को एक थोड़ा नेक्स्ट लेवल लुक प्रोवाइड करेगा। आप इसमें जो है काफ़ी आसानी से काफ़ी सारी चीज़ों को जो है ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ से ही जो है नोटिफिकेशंस बार वगैरह को ओपन कर सकते हैं, यहाँ से ही रिसेंट मेन्यू को जो है ओपन कर सकते हैं, और साथ ही साथ और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो आप यहाँ से जो है ऐड कर सकते हैं। जैसे कि साइड करने पर जो है आपका फ़ोन के पास जो है ऑफ ऑन का ऑप्शंस भी आ जाएगा, और इधर साइड अगर आप लोग स्वाइप करते हैं और भी जो है ऑप्शंस नोटिफिकेशंस के खुलकर आ जाते हैं। और इसमें आप चाहें तो कुछ और भी सेट कर सकते हैं, जैसे कि आप राइट स्वाइप करें तो आपका फ़ोन जो है लॉक हो जाए, लेफ्ट स्वाइप करें तो फ़ोन जो है आपका टर्न ऑफ हो जाए। तो इस तरीके के फीचर्स को भी यूज़ कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं जैसे साइलेंट मोड वगैरह करना, काफ़ी ही अमेजिंग फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो आप Android10 के Gestures को अपने किसी भी Xiaomi फ़ोन के अंदर में कैसे यूज़ कर सकते हैं तो उसके लिए इस वीडियो को देखते रहिए। और दोस्तों जिन लोगों ने यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और कोई क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली करना। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं शुरू। सो गाइस इसके लिए सबसे पहले आपको चले जाना है प्ले स्टोर के अंदर में। प्ले स्टोर के अंदर में जाने के बाद आपको यहाँ पर ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है gesture control next level navigations. सच में यार ये नेक्स्ट लेवल है। इसे आपको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, इसे आप नेक्स्ट कर लीजिए। सो गाइस यहाँ पर आप लोगों को जो है परमिशन देनी पड़ेगी। आप सभी को मालूम है कि इस तरीके के एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आपको परमिशन देनी पड़ती है। तो यहाँ पर आप लोग नेक्स्ट कर लीजिए, यहाँ पे आई ग्रांट देम्स कर लीजिए और एनेबल नाउ पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा कि भैया आपको परमिशन देनी है, तो यहाँ पर आप डाउनलोडेड सर्विस पर Gestures पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर ओके कर दीजिए और यहाँ पर इसे ओके कर लीजिए। तो इस तरीके से जो है गेस्चर कंट्रोल जो है आपका जो है एनेबल हो जाएगा और यहाँ पर आप इसे एनेबल कर दीजिए तो यहाँ पर ये एनेबल हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एनेबल हो चुका है। अब इसे नेक्स्ट कर लीजिए, नेक्स्ट कर लीजिए और नेक्स्ट कर लीजिए और यहाँ पर भी आपको नेक्स्ट कर लेना है और इसे ओके कर लीजिए। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अब आप देख सकते हैं कि नेविगेशन बार को आपको हाइड करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि आप लोगों को पहले इसे क्या करना है कि अगर पूरा एक्सपीरियंस करना है ना तो आपको इसे फुल स्क्रीन में कर लेना है। चलिए मैं और भी पहले यहाँ पर कुछ बता देता हूँ। यहाँ पर Gestures बार में जाते हैं तो आपको Gestures एक्शंस मिल जाता है, पोजीशन, साइज, साउंड, वाइब्रेशन सारा कुछ मिल जाता है। तो Gestures एक्शंस पर अगर आप लोग जाते हैं तो लेफ्ट स्वाइप पर क्या होना चाहिए, राइट स्वाइप पर क्या होना चाहिए, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाता है। For example that left swipe पर अगर हम लोग कर लेते हैं कि कंट्रोल या फिर ब्राइटनेस वगैरह, तो ये सारा चीज़ आप पाउज, प्ले बटन वगैरह को ऐड कर सकते हैं। फिर आपका सेटिंग का शॉर्टकट चाहिए तो वो कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगर आप नीचे की ओर स्वाइप करते हैं तो उसमें आपको क्या चाहिए वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो है राइट स्वाइप पर आपको क्या चाहिए वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। लेफ्ट राइट सारा कुछ यहाँ पर किया गया है। फिर सिंगल टैप, ये सब थोड़ा प्रो वर्जन है तो आप इसे यूज़ मत कीजिए, लेकिन जो फ्री ऑफ कॉस्ट है वो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। शॉर्ट स्वाइप पर आपको क्या ऐड करना है तो वो आप कर सकते हैं। और यहाँ से जो है आप बैक आ जाइए। फिर पोजीशन साइज़ कहाँ रखना है आपको वो आप हाइट वगैरह सेट कर सकते हैं। अपीयरेंस क्या होना चाहिए, कलर वगैरह को आप चेंज कर सकते हैं।
और यहाँ से इसे एनेबल कर लीजिए। जनरल में जाते हैं तो नेविगेशन बार हाइडर पर भी आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आप इसे हाइड भी कर सकते हैं और अनहाइड भी कर सकते हैं, तो आपके ऊपर मर्जी है। तो ये सारा कुछ इनेबल करने के बाद चलिए अब आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि क्या करना है। तो आप लोगों को सबसे पहले सेटिंग के अंदर में आना है। सेटिंग के अंदर में जाने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है होम स्क्रीन के अंदर में। होम स्क्रीन के अंदर में आपको आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि होम स्क्रीन क्लासिक है, इसे आप विथ ऐड ड्रॉर कर लीजिए या फिर आप इसे फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं। और अगर आपका ये नहीं आ रहा है तो इसकी भी लॉन्चर को आप अपडेट कर लीजिए, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है दे दूंगा। तो यहाँ पर आपका ये ऐप ड्रॉअर हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ से आ जाना है आप लोगों को बैक। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, बट आपको जाना है एडिशनल सेटिंग के अंदर में और यहाँ पर फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन होगा, फुल Gestures होगा, तो इसे आप लर्न भी कर सकते हैं या बैक भी आ सकते हैं। तो इसे आप एनेबल कर लीजिए। अब एनेबल करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका जो नेविगेशन बार है वो हट चुका है और ऐप ड्रॉअर फीचर्स भी आ चुका है। अब जो है अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जो है आ जाता है और इसे आप जो भी सेट करेंगे वो आपका जो है सेट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल दैट अगर आप बैक आने वाला सेट करते हैं तो वो हो जाएगा, इसे प्रेस किए रहते हैं तो उसके लिए अलग है। तो सारा सेटिंग मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से आपको क्या क्या चीज़ सेट करना है और इसे आप बिना जो है मतलब जो है Android10 का जो है फीचर्स इसमें यूज़ कर सकते हैं बिना अपने फ़ोन को रूट वगैरह किए हुए। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कोई क्वेश्चन है तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।